यूपी के जांगीराबात में बीपियस इंटर कॉलेज में आयोजिस सत्रवी माध्यमिक विध्याले की एक दिवेश से शेत्रिय कुष्टि पृतियोगता का आयोजिन किया गया जिसका शुबरम कॉलेज की पृधानचारे कुल्दी पुंटिर ने फीता काट कर किया पृतिय डूगिता में शेत्र के स्कूलों के चात्र चाज़डराउन ने प्रतिबा दिखा गर अपने जौहर को दिखाया सबिविश्टा के लाडियों को निरनाय कमेटी ने पुरुसकार देकर संबानित किया आज हमारे यहां बाद में पिध्धाले की छेत्रिय कुष्टी प्रत्युक्ता का जन्म किया गया है जिसमें विविन छेत्रों से आई हुई टीमों ने प्रत्वा किया है इसमें प्रत्युक्ता एक दिशिया है आज ही इसका समापन होना है इसके बाद हमारे ही नगर में स्विक्मार जन्ता इंट्रकॉलिज में इसका मंडल बप्रत्य सिस्त्रिय कुष्टी प्रत्युक्ता का आईजिन किया जाएगा क्या नाव आप अब जित कुमा से बांध धसने लगा है जिससे ग्रामीनों में दहशत का महोल है बार्खट विभाग के उदासीन रवये से आक्रोशित ग्रामीनों ने धरना कर विभाग के खिलाव जब कर नाले बाजी की अगर बांध तूटता है तो पूरे गाउं का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा वही ग्रामीन बड़ी जन हानी होने की आश्यंका से भैभीत हैं बिभाग के कोई करमचारी अधिकारी आया था? जी नहीं कोई अधिकारी नहीं आ था, हम लोग फोन कर ने मुर्को सुम्चना दिये, वो भी नहीं आ रहा हैं लोगग बड़ी खबर आ रही है कुशिनगर जिले के ग्राम सभा कोप जंगल के पशु आश्रे केंद्र से जब वहां काम करने वाले करमचारी ने सेमेन न्यूस को बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि गायों की मौत के बाद बिना पोस्ट माडम के किस तरह से दफना दिया जाता और चारे पाने के भाफ में किस तरह से गायें दम तोड़ देती थी वही दरजा प्राप्त गोसेवा आयोग के मंतरी अतुल सिंग ने गोशाला के डिरेक्षिन के दुरान से मेन न्यूस से खास बाचित करते हुए कहा कि दोश्यों को बक्षा नहीं जाएगा जो भी दोश नहीं उस लागातार पिछले कुछ हपतों से कोब जंगल ग्राम सबा के गोशाली की जो है लागातार खबरे दिखा रही थी कि किस तरह से गाये मर जा रही है उसके पीम नहीं करा जा रहा है उनको दफना दिये जा रहा है इन सारे मामले पर आज एक बड़ा खुलासा था यहां पर किस तरह से गायों को दफन कर दिया जाता है इसमें जाते है पर दान जी मिल आपको पैसा मिलेगा हम पैसा पा रहा है कहां कि यह नुवासी कप से काम करते थे वा की है यह काम की हैं आट जाय महीं काम हूब कह तो यह सारी जाड़ियां के पीछे के यही आप ग जाते हैं तो पूरा नहीं मिलता था इक बड़ी मिलता है चोकर आए जो इसकी सिकायत आप करते थे अधिकारियों से कर्मचारियों से कहते थे पाइसा पाएंगे तो एक बड़ा खुलासा हुआ यहां पर कोब जंगल गॉसाले में आपको बता दू गाय जो है मरती थी और यह दफनाने का सिलसिला जो है लागातार चलता था कितने महिनें उसे यह गाय को दफना दिया जाता था अब तक कितनी गाय जो है मर गई है यहां पर और कहां कहां यह सारे चेतर में लागातार यहां पर पहुंच के कवरेज किया पुरे चीजों को खुल करके बताएं पूरा देश देख रहा है तुक्त है तो क्या आज मंतरी आ रहा है तमां तरह के गाउसाले में ब्यौस्ता की गये साब सथाईया की गये तमाम तरह के करमचारी आज लगे हों क्या इस तरह की सुरच्छ ब्यूस्ता दूलाइब प्राइवेट के तो पर पर आपको तन्खाव अगर समय से मिल जाता था प्राइवेट के कर्मचारी के तोर पर आपको रखा गया था पर आपको तन्खाव अगर जो है वो मिलता था समय से इस पर आपको तन्खाव अगर नदी की आदमी हो तुमको पैसा में लेगा चोजार महीना में लेगा अगर पाताई अगर आपको दिखाई दे रहा है आज आने के बाद जो बिरहत गोसा नच्छार केंदर के बगल में खाली जमीन में जिस तरह से पसूओं को दफनाया गया है वह एक कब्रगाह का सकल ले लिया है और जो बाते हैं जानकारी में आई हैं कि यहां पर तमाम पसूओं जो गोबंस हैं वो मर जाते हैं उनकी पोस्पार्टम नहीं होती है उनको दफना दिया जाता है बाहर से गोबंस को लाके संख्या को पूरा कर दिया जाता है यह सारी बाते मेरे सज्ञ्यान में आई हैं और आज साम को इसी संदर्व में एक जिला अधिकारी और जिले के बरिष्ट अधिकारी के साथ हम लोगों की बैठक भी है उस बैठक में इस पूरे विश्य का मैं जाच कराऊंगा एक टीम बनाई जाएगी जिले में उस टीम में पस्पालन विभाग से क्योंकि यह विभाग सीधे इनवाल यह अलग कमेटी रहेगी जो एक हफ्ते के अंदर पूरी रिपोर्ट देगी आखिर में ठीक आखिर इन पसुओं के महुत्ता कारण क्या क्या मानते हैं आप कैसे पसुमर रहे हैं अब यह तो जाच हम करा रहे हैं जाच में सारी बातें साफ हो जाएंगी सब पिछले दो त अब तो जाच में जो भी दोसी होगा जिसने भी बीना पीयम के गोवन्सों को दफन करा दिया होगा जो भी संलिप्त होगा वह बक्सा नहीं जाएगा यह मेरा वादा है